हलो, नमसकार, आदाब, सस्रियकाल, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी फॉर सेविल सर्विसिज में दोस्तों, आज हम अपनी लेक्चर सीरीज का एक नया भाग आपके सामने लेकर आए हैं ये है वर्ष 2016 का GS2 का डिसकशन इसमें भी, आज मैं दूसरा वीडियो आपके सामने लाया हूँ इससे पहले मैं एक वीडियो आपके साथ अलरी डिसकस कर चुका हूँ जिसमें करीब 5 questions हमने अच्छे से डिसकस किये हर एक question की तह तक पहुँचके उसकी जड़ को पकड़के उसको छोटे छोटे भागों में तोड़ा देखिए हर एक जो भाग होता है उसकी कुछ मांग होती है, कुछ उसकी demand होती है उस demand को समझते हुए ही हमने अपना answer यहाँ पे तयार किया है तो अगर आप हमसे जुड़े हैं, यह approach से आप जरूर परचित होंगे अगर आपने मुझे अभी join किया है, तो मेरी गुजारिश है प्लीज मेरे पुराने सभी वीडियो देखें एक approach हमने आपकी develop कराने की कोशिश की है जिससे आप कभी भी कोई भी means दें, आपके मन में वो approach रहे और इस approach से फाइदा यह होगा, कि आप question के किसी भी part को miss नहीं करेंगे कुछ भी question में ऐसा नहीं है, जो आपका skip हो जाए और इसके साथ एक और निवेदन है दोस्तों एक बार आप वीडियो देख लें, वीडियो खतम होने के बाद आप खुद दो से तीन सवाल जरूर practice करें जब आप practice करेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि कितना difference आ रहा है आपके answer में, आप बहतर कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे इन सब बातों के चलते ही, फिर आप एक सही judgment अपना ले पाएंगे तो दोस्तों, आप मेरे साथ जुड़े रहें और अपने answer को लगातार बहतर बनाते रहें एक और मैं आपसे बात कहना चाहता हूँ कि आप कोशिश करें कि जब ये video lectures देखें तो एक copy एक pen लें और इसके साथ में notes बनाते जाएं क्यूंकि बहुत सारी बाते ऐसी हैं, जो इस जो आपका PDF है उसमें नहीं दे रखी है हम लोग आपको यहाँ पे बोल के बताते हैं, discuss करते वक्त बहुत सारी बाते सामने आती हैं तो मैं चाहता हूँ आप किसी भी point पे miss ना करें, तो प्लीज एक copy pen लेके बैठें और आप इसके साथ साथ notes बनाते चलें इससे आपकी बहुत सारी परिशानिया हलो जाएंगी, पूरा वीडियो लेक्चर हम हिंदी में discuss करते हैं, तो आपकी आसानी से पकड़ में आ जाएंगे कि किस तरीके के question हैं, उनको कैसे deal करना है आईए इसी सब note के साथ शुरू करते हैं अपना आज का lesson question number 5 से पहले के सवाल मैंने आपसे पिछले वीडियो में discuss किये, आज मैं लेके आया हूँ आपके सामने question number 6 और उसके बाद के सवाल तो देखते हैं question number 6 क्या कह रहा है, देखिए छटा question जो है ये बहुत एक important case से deal करता है, ये है कोहलो case या फिर मैं कहूँ तो ये है IR कोहलो case versus state of Tamil Nadu, ये case है 11 जनवरी 2007, इस case में आपको date याद रखनी जरूरी है, ये बहुत important case है, आप कहीं भी mention कर सकते हैं, आपको जो answer में ये आपके मजबूती देगा, ये उसमें enrichment लाएगा, वो अलग ही level पे है, तो प्लीज इसको ध्यान स सुनें और इसकी dates याद रखें, इससे जुड़े हुए facts याद रखें, देखें ये एक तो important इसलिए हो जाता है, क्योंकि ये 9 judge bench का case था, 9 judge बैठे थे इस case के फैसले के लिए, अगर मोटे मोटे तौर पे कहूँ तो ये case deal करता है आपके basic structure doctrine से, इसकी तकनीकी आपको मैं अब बताऊंगा, जिसका इजाद हुआ था केशवानन्द भारती case में 1973 में, इसमें बताया क्या गया था केशवानन्द भारती case में कि भई, अगर कोई भी चीज basic structure को amend करना चाह रही है, तो ये संभव नहीं है, और अगर फिर भी आप करते हैं, तो हमारी जुडी श्री उ जिसमें बताया गया कि judicial review जो है, वो basic structure of the constitution है, आपके समविधान का basic structure है, तो आप किसी भी चीज को अगर judicial review से immune कराना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो ऐसी बन जाये कि जहाँ पर judiciary की नजर ना जा पाये, तो वो समविधान के खिलाफ है, unconstitutional है, उसको हमारी judiciary strike down कर सकती है अब इस case के लिए आपको एक ninth schedule का पता होना जरूरी है, ninth schedule क्या था, ये 1951 में हमारे समविधान में डाला गया, ये basically इस purpose से डाला था कि कोई भी law को अगर आपको judiciary से दूर रखना है, जो उस पे judicial review नहीं होना है, तो आप उसको ninth schedule में डाल देंगे, तो यहाँ पे judicial review possible नहीं है, जो पहला law यहाँ पे रखा गया था, वो था जमीनदारी abolition law, इसमें अगर आपका यहाँ पे law आ गया है, तो इसमें एक बात साफ है कि judiciary का कोई भी पहुँच नहीं है, जुडिशरी कुछ नहीं कर सकती, अब ये जो आपका IR को hello case है, ये पूरा case इसी बात के इर्दगि इसमें पाँच बड़े बड़ी तौर पे जो चीजें आई उभरके वो आपके लिए बहुत important है, सबसे पहली बात कही गई जुडिशरी द्वारा कि भई, अगर आपने इस नवे schedule में कोई law रख दिया है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि जुडिशरी उस पे नजर नहीं र unconstitutional असमविदानिक घोशित कर सकते हैं, उसको strike down कर सकते हैं, उसके अलावा एक तारीक याद रखना जरूरी है, 24 अप्रेल 1973, जो तारीक थी आपके केश्वानंद भारती केस की, तीसरी जो बात इस केस में कही गई, वो कहा गया कि 24 अप्रेल 1973, जब हमने basic structure doctrine का इजाद किय है, वो जब establish हुई है, पहली बार जब वो आई है, उसका foundation ले किया गया है, तो उस तारीक के बाद, अगर आप कोई भी law इस 9th schedule में रखते हैं, तो उस पे judicial review possible है, हम लोग उस पे निगाह डाल सकते हैं, उसकी समविदानिक ताक पे हम लोग question कर सकते हैं और judgment दे सकते हैं, फिर आई चोथी बात कि भई अगर जो आपका law है, वो article 21, article 14, article 15 और article 19 से violative है, अगर इसको भंग कर रहा है, वाइलेट कर रहा है, तो फिर इस law को भी unconstitutional घोशित किया जा सकता है, और आखरी में अगर आप इस तरीके से चीज़े कर रहे हैं, तो आप हमारे समविधान के part 3 को violate कर रहे हैं, जो कि है fundamental right, तो ये था आपका पूरा case, अब इस पर अपन answer देख लेते हैं, आईए, देखिए इसमें अप्रोच रहेगी, सबसे पहले आप बताएं basic structure doctrine क्या है, ये कब आई, ये किस case में आई, ये सब बाते करें, उसके बाद आप बताएं, ये जो अपन case है, को hello case कि क्यों आया, इसमें क्या बताया, तीसरी बात आप करें कि judicial review क्यों जरूरी है, देखिए, case इसी बात पर focus कर रहा है कि judicial review होना चाहिए, वो है, तो अब आपको अपना पक्ष भी रखना है कि judicial review, इसने तो बोल दिया case ने, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि judicial review important है और क्यों है, finally आप क्या करें, judicial review की significance बताते हुए, उसकी importance बताते हुए, अपना answer खतम करें, तो देखिए, मैंने शुरू किया है, basic structure के बारे में बात करते हुए, मैंने कहा है, ये case था, केशवानन्द भारती case, versus state of Kerala, 1970 का, उसी में पहली बार, ये basic structure का, जो concept है, ये और basic structure ये basic feature जो है, constitution का, उसको amend करना संभव नहीं है, उसके अलावा, आने वाले judgment में, जैसे हमने बात की, मिनर्वा मिल case में, तो उसमें Supreme Court ने बोला, भाई, judicial review भी basic structure का ही part है, तो आप किसी जगह पे अगर judicial review मना कर दें, तो वो गलत है, वो समविधानिक नहीं है, उसके बाद में आता हूँ, case में, तमिलनाडू state के खिलाफ था, 2007 का case है, ये, 9 judge bench का case था, उसमें कहा गया, कि भाई, अगर कोई भी act या कोई law आपने नवे schedule में place कर दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है, कि उसके judicial review नहीं हो सकता, it is open to judicial review, अगली बात इसमें ये बोली गई, कि अ तारीक की बात की गई, जो तारीक थी, केशवानन्द भारती case की, 24 अपरेल, 1970, बोला गया, कि इसके बाद, जो भी आपके law है, वो भले ही आप 9 schedule में रख दें, तो भी उस पे judicial review possible है, और अगर आपका कहीं article 21, 14, 19, इनको violate कर रहा है, तो ये समझ लीजिए, कि आप part 3 के के खिलवाड कर रहे हैं, और ये भी ठीक नहीं है, और चौती बात ये है, कि आपने जो 9 schedule में रखा है, कोई भी चीज, भई, उसके पीछे कोई defined criteria तो है नहीं, पारलियमेंट का discretion है, उसकी मर्जी है, उसने सोचा, कि ये वाला law जुडी श्री की नजर से दूर रखना है, तो उसने यहां रख दिया, तो ये जब आपकी मर्जी पे बात हो गई, तो फिर वो समविधानिक हो ही नहीं सकती, तो इसलिए अगर ये वाला भी principle हो रहा है, तो आपके पार्ट श्री के साथ खिलवाड किया जा रहा है, ये बाते कहीं गई कोहिलो केस में, अब judicial review क्यों ह होना चाहिए, देखे, judicial review से क्या होता है, judiciary आपकी fundamental rights की रक्षा करता है, अगर state कोई भी law ऐसा लाए, कोई भी नियम, काईदा या कानून ऐसा लाए, जिससे citizen की freedom, उसकी independence किसी भी तरीके से violate हो रही हो, तो judiciary अपना काम करता है, वो उस law को असमविधानिक घोशित करके हटा देता है, तो इसी लिए ये constitutionality of कोई भी law भी चेक करता है, तो इसी लिए अगर कोई भी law आप judiciary की नजर से दूर ले जाएंगे, तो अपने आप वो against होगा basic structure doctrine के, finally, जो judicial review है, वो rule of law प्रमोट करता है country में, तो इसी लिए बहुत बहुत ज़रूरी है, ये citizens को protect करता है, government के arbitrary decision से, government अपनी मनमर जी के जो decision लेता है, उससे protect करता है सभी नागरिकों को, जैसे की example दिया है, मैंने 66A section का, ये जो section था, इसको draconian बोला गया था, इसके तहट अगर आप सरकार के खिलाफ, या authority के खिलाफ किसी कुछ भी बोलते हैं, भले ही electronic medium से बोला, या कैसे भी बोला या message communicate किया, तो आपको jail हो सकती थी, आप पे fine लग सकता था, लेकिन बाद में इसी को check करने के लिए कुछ cases चले, और finally ये पाया Supreme Court ने, कि भई ये जो आपका 66A है of the IT Act, ये article 19 को violate करता है, freedom of speech and expression, तो इसने क्योंकि आपके fundamental right को violate किया, इसी वज़े से ये समविधानिक हो ही नहीं सकता, finally ये आपने बताया क्या importance है judicial review की, आपने conclude कर दिया कि भई इसी लिए judicial review जो है, वो one of the most important feature होना चाहिए हमारे समविधान का, हमारे भारतिय समविधान का, तो इसी लिए judicial review हमेशा जीवित रहना चाहिए, इस तरीके से आपने पूरा question tackle किया, ये important question है, ये जो case है, कहीं भी basic structure की बात है, judicial review की बात है, ये case का आप जरूर जिकर करें, अगला question देखते हैं, देखिए ये question है, Government of India Act 1935 के regarding, फई ये कहता है कि इस act ने क्या एक federal constitution का निर्मान किया है, क्या एक परी संधिये समविधान रखा है, ये आपको बताना है, इस पे discuss करना है, discuss जहा मार्क पे चलके आपको अपने जो मार्क है उससे भटकना नहीं है, आपको सटीक रहना है, आपको अपने पक्ष को मजबूत करने के लिए examples का सहारा लेना है, question को हम तोड़ते हैं, तो देखिए एक है, Government of India Act 1935 उसी के इर्दगरत पूरा सवाल गूम रहा है, फिर उसके बा बताएं कि फेडरलिजम भाई होता क्या है आखिर, फिर उसके बाद आप Act पे आ जाएं, अब यहां से Body में मैं पूरी Act की बात करूँगा, इसको मैं दो हिस्सों में तोड़ लूँगा, एक मैं तो बताऊंगा कि जो Act था उसने कौन-कौन से Federal features रखे, आगे मैं बताऊंग है वो आप अपने Conclusion में बताएं, देखे शुरू मैंने किया है Federalism की Definition देखे, क्या है, एक System of Government है, जहां पे होता क्या है, जो Power है वो नीचे आपके Constituent Political Units में डिवाइड होती है, अगर यहां पे आपकी Center है, आपकी केंदर सरकार है, तो नीचे States में डिवाइड होगा, उ और वो क्या एक Distribution of Power की Scheme दिखाता है, States के बीच में और उसकी Coordinate Bodies के बीच में, अब मैं आता हूँ, आक्ट पे, आक्ट क्या है, सबसे पहले आक्ट के कुछ Federal Feature बात करते हैं, इसने आक्ट ने एक All India Federation का निर्मान किया, हलाकि यह कभी भी Practical तोर पे आ नहीं पाया, यह सत कभी नहीं हो पाया, लेकिन इसका Intention था एक All India Federation बनाना, तो यह एक ऐसी Federation होगी, जिसमें सभी British India Province होगी, और अगर और कोई भारतिय स्टेट इसमें आना चाहे, तो वो भी आ सकता है, लेकिन एक All India Federation होगी, सब लोग आपस में जुड़े रहेंगे Federal Unit के तोर पे, लेकिन जो हमारे राजा थे, प्रिंसली स्टेट से, उन्होंने इसके लिए consent नहीं दिया, तो इसी वज़े से यह Federation कभी भी reality में नहीं आपाई, सिर्फ papers पही रहे गई, अब provincial autonomy की बात करते हैं, तो इस Act ने province को भी कुछ autonomy दी, इसने legislative power को divide किया, केंदर के बीच में और उनकी provinces के उनिट थी, उनको केंदर सरकार पे निर्भर नहीं होना है, एक autonomous unit है, हाला कि जो governor employ किये जाते थे, provinces में उनको act करना पड़ता था, on the aid and advice of ministers responsible to the legislature, ये एक बात थी, लेकिन provinces को autonomy फिर भी grant हुई, फिर उसके बाद हम बात करते हैं, federal legislature, यहाँ पे bicameralism introduced हुआ, एक upper house और एक lower house राजसभा, लोकसभा, ये introduce किया गया, देखिए, एक था legislative assembly, एक थी council of states, list system की यहाँ पे बात हुई, जो हमारे आज भी समविधान में है, 7th schedule है आपका, 3 list हैं, ये हमने इसी act से लिया है, यहाँ पे क्या है, 3-fold division है, federal list है, provincial list है, concurrent list है, federal list में वो सभी subject हैं, जिस पे center आपक law बनाएगा, इसमें करीब 59 items हैं, provincial list जो आपकी आई, उसमें आपके provinces हैं, वो law बनाएगे, इसमें 54 items आए, और concurrent list ऐसी थी जिसमें दोनों के दोनों law बना सकते हैं, यहीं पे एक federal code का निर्माढ हुआ, जिसकी 3 तरीके की jurisdiction थी, original affiliate advisory, और ये सभी मुद्दों को deal कर सकता था, अगर dispute होगा, center और उसके federal units के बीच में, ये उसके original jurisdiction में आता था, ये आपके हो गए सभी के सभी federal feature, अब बात करते हैं अपन यूनिटरी feature की, भाई, यूनिटरी feature में ये था, कुछ ऐसे मुद्दे थे जिस पे central government का अभी भी upper hand था, governor को हाला कि जो minister responsible थे, उनसे aid and advice लेनी पर्तिती पर कुछ मुद्दे ऐसे थे, जहाँ पे इनको aid advice नहीं, बलकि उपर से सारे instruction आते थे, उपर बैठे थे governor general और secretary of state, ये लोग instruction भेजते थे और उस आधार पे governor उन subjects पे legislation बनाते थे, तो ये आपके जो हो गए center के हाथ में ज़्यादा power हो गई, फिर उसके बाद federal जो legislature था, जो हमारा ऊपरी केंदर सरकार थी उस समय कि, आप ये समझेए, उसके पास power थी कि वो state list में घुसके वहाँ के भी subject पे बात कर सकता है, अगर governor general emergency डेकलेर कर दे तो, तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं किस तरीके से unitary feature बने हुए थे, उपर वालों ने अपने अंदर power absorb कर ली थी, अगर emergency आ गई तो नीचे वाले सब गायब सिर्फ उपर वाला ही रह जाएगा, उसके बात की बात करते हैं, अगर दो या दो से जादा legislature साथ में मिलके request करते हैं, कि हमारे common interest में please, आप हमारी लिए law बना दीजिए, तो भी federal उसमें law बना सकता था, तो आप देखिए center के पास जादा power है, concurrent list की बात करें, तो concurrent list में हाला कि दोनों के दोनों law बना सकते थे, लेकिन अगर कभी विवाद हो गया किसी मुद्दे पे, तो federal ने जो law बनाया है वो prevail करेगा, आपके केंदर ने जो law बनाया है वो ही prevail करेगा, जब तक कि उस पे governor general अपन ascent ना दे दे, तब तक federal law prevail करेगा, अगर governor general ने okay कर दिया किसी provincial law को, तो provincial law prevail करेगा, तो इस तरीके से ये वाली भी power center के पास जादा है, और फिर residery power की बात करें, तो यहाँ पे ये governor general में पूरी की पूरी power सिम्टी हुई है, तो ये भी आप देखें, residery power भी governor general के पास है यानि की center के पास है, तो ये था unitary feature, तो ये सभी बाते में देख के ये कह सकता हूँ कि भाई, government of India आक ने कोशिस तो की, लेकिन ये कुछ हद तक पीछे रह गया federal system establish करने के, तो ये कहना सबसे सटीक होगा, कि इसने 80 federal constitution जारी किया, 80 federal जो है, यानि कि कुछ feature तो है federal के, और क कुछ feature इसमें unitary के, तो इसने ये beach वाला समविदान जारी किया, अगले question पर चलते हैं, इस ये question है कि, क्या है कोशी judicial body, और आप example के तहट समझाईए, ऐसी body जो कोई और काम करती है, लेकिन court के अलावा court नहीं है, जिसका कोई और काम है, लेकिन वो साथ में matters पे judge भी करती ह है, उसको हम 80 judicial body कहते हैं, अभी इसके बारे में हम पढ़ते हैं, देखिए, यहाँ पे explain है, आपका keyword explain में आपको क्या है, discussion बहुत detailed देना है, अच्छे से तह तक जाना है, और statement को मजबूती कैसे देंगे आप examples की मदद से, यहाँ पे तो ये खुदी कह रहा है कि आप examples की भाग आते हैं कि कासी judicial body क्या है और concrete examples के तहत इस बात को prove करें, बहुत simple, subtle approach है, सबसे पहले define कर दें, फिर उसके बारे में इसके कुछ features बता दें, आपने features बता दिये, finally इसके बारे में examples देके अपने answer को end करें, तो देखिए, शुरू मैंने किया है, कोई भी ऐसा institution या फि individual जो power वो possess करता है, जो code के जैसी power हो, उसको हम quasi judicial authority कह सकते हैं, और उसके पास power होती है, किसी भी मुद्य पर adjudicate करने की, किसी मुद्य पर कोई judgment pass करने की, और हाला कि ये जो है, ये कई लोगों की, कई individual किसी entity के जो conduct है, उसको भी regulate कर सकती है, और आप इसको ये भी कह सकते है कि एक ऐसा organ of the government है, लेकिन ध्यान रखीजिए, court को आप quasi judicial नहीं कहेंगे, court तो पूरी तरह judicial है, और legislature भी जो government का एक organ है, वो भी इसमें नहीं आएगा, और कोई organ जो की affect करता है, rights of private parties कैसे, या तो adjudicate करके, या फिर law और rules बनाके, उसको भी हम quasi judicial body कह सकते हैं, अब इसके ब महाँ पर बात कीती, देखिए, सबसे पहले तो ये settlement authority की तरह भी काम करता है, अगर आपके कुछ मुद्धे हैं, जहाँ पर आपके discipline का breach हुआ है, आपके rules follow नहीं किये गए है, आपका trust तोड़ा गया है, पैसे के मुद्धे हों, या और कोई मुद्धे हों, उसमें ये settlement authority की सरे काम करता है, उसके बाद इसका जो area of expertise होता है, वो specific होता है, एक किसी मामले में ये महारत हासिल किये होता है, जैसे कि employment के मुद्धे, या financial मुद्धे, या public standards maintain करना, या फिर immigration, या फिर regulation, तो एक कोई मुद्धा ये पकड़ता है और उस पे इसकी महारत होती है, तो तीसर पॉइंट अगर अपन देखें, तो देखिए इसका जो nature हो सकता है, वो varying nature है, इसका मतलब ये है कि यही चीज statutory भी हो सकती है, यही चीज regulatory भी हो सकती है, वही चीज constitutional भी हो सकती है, आपको बनाना है उसको quasi judicial, तो उसके अलग-अलग nature हो सकते हैं, बहुत सारी bodies constitutional है, समविध rights commission, body ये एक statutory है, लेकिन फिर भी quasi judicial है, वही पर finance commission आप देखें, तो वो भी quasi judicial है, लेकिन वो एक constitutional body है, article 280 के तहत वो बनती है, और वही आप देखें, से भी, तो से भी है क्या एक regulatory authority है, वो stock market को regulate करती है, लेकिन वो भी quasi judicial है, वो judicial function भी perform करती है, तो आपने देखा, ये constitutional भी हो सकती है, ये statutory भी हो सकती है, और ये regulatory भी हो सकती है, उसके बाद अपन बात करें, तो क्या awards, क्या judgments की बात है, तो देखें, generally इनके कुछ rules होते हैं, जो स्थापित होते हैं, जो pre-determined है, उसी पर ये अपनी सजा सुनाते हैं, अगर punishment देना हो, तो कभी गबार ये जो आपक gravity of, आपका crime है, किस हद तक आपने crime किया है, उस अनुसार भी है, आपको punishment देते हैं, ये punishment legally enforceable हो सकता है, country में में भी है, तो हो सकता है, हो सकता है, ना भी हो, लेकिन हो सकता है, हो भी, उसके अलावा जो इसके punishment होते हैं, ये court में challenge किये जा सकते हैं, और court ही आपकी final authority की तरह है, काम करेगा उसके बाद, तो ultimately, ये जो है, इनके ऊपर भी बैठा है court, अगर आप, इनने आपको कुछ decision दिया, आपको किसी बात की उसमें problem है, तो आप ऊपर court में जा सकते हैं, वो जो decision देगा, फिर वो final माना जाएगा, फिर उसके बाद इनके जो creation है, वो अलग-अलग purposes पर depend करते हैं, अलग-अलग period में हो हैं, जैसे की Central Vigilance Commission, CVC, तो ये CVC है, ये खुद permanent body है, लेकिन ये भी quasi judicial है, उसके बाद finance commission आप देखें, तो हर 5 साल में इसका establishment होता है, पर ये भी quasi judicial है, तो देखिए, उसने कहा था, examples के तहत, तो मैंने ऐसे अपने points में भी example include कर लिय और मैंने अलग से भी यहाँ पर कुछ examples के तोर पर bodies mention कर दी, तो इस तरीके से क्या आपके answer को बहुत weight मिल गया, बहुत भारी भरकम हो गया, और अच्छा enriched answer तयार हो गया, आप देखिए, यहाँ पर मैंने बात की है, Central और State Information Commission, National State Human Rights Commission, National State District Consumer Dispute Redressal Commission, Competition Commission of India Appellate Tribunal, State Electricity Regulatory Commission, Rail Railway Claims Tribunal, Income Tax Appellate Tribunal, State Sales Tax Appellate Tribunal, तो आप इसमें से जितने याद रख पाएं, उतने सही हैं, लेकिन अगर कुछ आपने यहाँ पे भी अपने points के साथ डाल दिये, तो आपके answer एकदम बढ़िया, एकदम पूरा content से भरपूर हो जाएगा, आईए अगला question देखते हैं, अगल नहीं लाएंगे, जब तक आप primary health care में reform नहीं लाएंगे, देखिए यहाँ पे education और health दोनों को साथ में लिलिया है, एक education है और एक health है, तो दोनों ही मुद्धोवे अपने को बात करनी है, अगर आप इनमे reform नहीं लाएंगे, तब तक देश का विकास नहीं होगा, रुका आप suggestion देख कैसे इनके status को बढ़ाएं और कैसे इनमे performance में boost लाएं, इन दोनों areas पर आपको focus करना है, तो आपका जो answer है वो दो हिस्सों में टूटेगा, एक है primary health care, एक है primary आपका education, एक है आपका प्राथमिक स्वास्थ, एक है आपका प्राथमिक शिक्षा, दोनों चीजो को भरें, अपने suggestions यहाँ पर दें और इस तरीके से अपने answer का structure बनाएं, यहाँ पर कोई keyword है नहीं, अगर मैं question को तोड़ लेता हूं तो देखिए, दो बातों के इर्दगरत पूरा सवाल घूम रहा है, मैंने यही दो बातें आपसे कहीं है, एक तो है आपकी प्राथमिक primary education एक आपकी है प्राथमिक स्वास्त देखभाल या फिर primary health care, आपको इन दोनों के आसपास ही अपना पूरे answer को रखना है, फिर उसके बाद दो बाते कह रहा है यह कि पहली point तो है प्रोफेसर अमर्तिसेन ने कुछ कहा है, उन्होंने कहा है कि अगर आप reform लाएंगे तो ही आपका देश तरक्की करेगा, development की तरफ बढ़ेगा, तो आपको अपने answer की शुरुआत में इनकी बात करनी है, इनके कह हुए points कहने है, लेकिन आपके answer का बहुत ही छोटा सा भाग बने गई है, उसके अलावा आपका जो main part है वो यह वला है, आपको suggestion देने है कि कैसे इनको improve किया जाए, इनका status बढ़िया किया जाए, तो देखिए approach आपकी रहेगी, शुरुआत में आप idea बता दें क्या है प्रफिसर अमर्ते सेन का, उसके बाद जब हम यहाँ पे आए तो body में आप दो भाग करिए, पहले भाग में आप लीजिए primary education जो हमने वहाँ पे बात की थ दूसरे भाग में आप लीजिए primary healthcare, इससे आपको question को आसानी से तोड़ने और समझने में बहुत help मिलेगी, तो यही आप approach follow करें, उसके बाद कोशिश करें, एक optimistic, एक positive बढ़िया note page को खतम करें, तो देखिए शुरू मैंने किया है प्रोफेसर अमर्ते सेन की बात से, मैंन के बाद मैंने कहा है, कि उन्होंने अपना dissatisfaction व्यक्त किया, उन्होंने कहा कि सरकार अच्छा काम नहीं कर रही है, अपने प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए और अपने प्राथमिक स्वास्त देखवाल को बढ़ावा देने के लिए, इस case में अभी भी सरक सरकार को बहुत काम करना बाकी है अगर सरकार यहां पर अच्छे से इन्वेस्ट नहीं करेगी ध्यान नहीं देगी तो देश की सस्टेनेबल एकनॉमिक ग्रोथ रुख जाएगी आपको वहाँ ध्यान देना ज़रूरी है तो फिर अब आगए मेरे खुद के सजेशन मैंने दो जो compulsory education है वो सरकार की जो priority list है उसके top पे होना चाहिए education होगी तभी बच्चा आगे पड़ पाएगा आगे पड़ेगा आगे बढ़ेगा कुछ समय बाद उसमें skills डेवलप होँगी तो वो देश का demographic dividend की तरह उभरेगा और अच्छी job उसको हासिल होगी अच्छी job मिलने के fundamental right भी है छह से 14 साल के बच्चों के लिए आर्टिकल 21 में उसको अपनी priority list के top में रखें फिर बाद में development initiatives लगाएं RTE जो है उसको धीरे से preschool में भी बढ़ा दें और आगे higher secondary में भी बढ़ा दें अभी एक scheme चली है समगर शिक्षा अभियान जिसमें सर्व शिक्षा अभियान राष्ट्रिय माध्यमिक शिक्षा अभियान और teachers education ये तीनों ही चीज़े incorporate की कई समगर बना है इस तरीके की schemes को लाना जरूरी है जरूरी है इनका implementation अच्छे से हो mid day meal scheme है उसका implementation अच्छे से करना जरूरी है आपके जो teachers है उनकी training पे आप जोर दीजिए अगर आप इस पे जोर देंगे तो बच्चे को अच्छा पढ़ा पाएंगे और आगे जाके बच्चा भी अच्छा कर पाएगा उस हम सफल हो गए लेकिन ये गलत बात है भाई enrollment ratio अलग चीज है ये मान लीजे आपका school है दो बच्चे इसमें जा रहे हैं और आपने mid day meal scheme चला रखी है तो बच्चे क्या है खाने की लालच में यहां जा रहे हैं और जाके फिर उसके बाद खाना खाके वापिस आज़ते हैं या फिर पूरा attend भी कर लेते हैं तो वो पूरे ध्यान से पढ़ा ही नहीं कर रहें अगर आप learning outcome नहीं दे रहें अगर आप quality education नहीं दे रहें तो इस education का कोई मतलब ही नहीं है ये next to zero है तो आपको यहां पे quality पे focus करना ज़रूरी है आपकी जो detention policy है उसको restore करना ज़रूरी ह urgent need है कि आप RTE के तहत ही upper primary stage पे detention policy को restore करें और आप remedial coaching का भी एक प्रावधान लाएं मतलब अगर कोई बच्चा किसी एक subject में कमजोर है तो उसके लिए remedial अलग से coaching होनी चाहिए technology का इस्तमाल करिए अपनी teaching को अपनी learning को interactive बनाईए तब बच्चे ध्यान से सुन पाएंगे उनका जो है interest जागेगा तो ये बहुत important है साथ ही साथ इससे education का access भी बढ़ेगा ये एक बहुत important factor है ये देख लीजे technology के माध्यम से अगर आज मैं आपको South India में किसी हिस्से में बैठ के पढ़ा रहा हूँ और आप उतर प्रदेश में हैं तो भी आप तक ये मेरा lesson अगरी education में भी आप infrastructure में focus करें आप education को accessible बनाए हर एक जगे education हो अभी हालात ये हैं कि school में toilets नहीं हैं जिसकी वज़े से जो लड़कियां हैं वो जल्दी ही drop out कर देती हैं आपको toilets construct करना जरूरी है safety को आपको पूरा ध्यान रखना चाहिए infrastructure school को इतना खराब है उसको आप बहतर कीजिए भी अगर आप एक अच्छा विकास चाह रहे हैं तो अपनी नीव तो मजबूत करिए education आपकी नीव बनेगी तो उसको मजबूत करना ज़रूरी है आप ज़्यादा funds दें यहां पे vocational training भी आप incorporate करें skill based education को incorporate करें तो ये सब आपको early level से करना ज़रूरी है less than 4% है health का जो कि एक बहुत चिंता जनक बात है वहां पे आपको मेहनत करना ज़रूरी है लोगों के जो out of pocket expenditure है जो उनकी जेब से पैसा जा रहा है उसको कम करिये उसी के चलते लोग poverty के line के नीचे आ जाते हैं क्यों क्योंकि अगर मान लीजिए आपके कोई आदमी public किसी भ प्राइवेट हॉस्पिटल में यहां पे उसकी जेब से इतना पैसान लग गया कि अगर वो आदमी इस गरीबी रेखा के यहां था तो धीरे धीरे उसके सारे पैसे खर्च हो गया और वो BPL कैटेगरी में आ गया तो जो poverty की line में धकेलने वाला factor है कि यह बड़ा factor है तो पैसा करिए कि प्राइवेट को भी साथ में ले लीजिए PPP प्रोजेक्ट के तहत infrastructure development कराईए प्राइवेट अच्छे से अच्छी सुविधा प्रोवाइट करेगा और धीरे से government इसका control ले ले यहां पे skilled workforce रखी है देखा जाता है कि primary healthcare पे ध्यान नहीं दिया जाता तो वहा जरूरत है आपको skilled workforce पे ध्यान देने की बहुत जरूरत है PPP प्रोजेक्ट को implement करें आपको करना यह है कि आपको insurance का penetration करवाना है जितनी अंदर तक गहराई तक penetration होगा insurance का उतने ही लोग जागरुख बनेंगे अगर मेरे हाथ में आज मेरे पास insurance है और कल को कोई need आ जाए त कम से क्यों क्योंकि मेरे बास insurance है वो काफी हद तक मेरे जो है शौक को absorb कर लेगा आज के समय में मैं देखों तो यह 1% के करीब है इतना कम है insurance तो insurance के लिए जागरुखता बढ़ाई है जिससे कि आपके out of pocket expenditure कम हो और सरकार कुछ scheme चला रही है जैसे कि राष्टिये स्वास्त बीमा योजना इसी insurance के तहद ऐसी schemes को और boost मिलना जरूरी है ऐसी schemes का सही तरीके से implementation होना जरूरी है और मैं इसको conclude करता हूँ एक अच्छे note पे कि अगर देश के पास healthy और पढ़ीली की population है तो उसमें कुछ भी कर जाने की शमता है वो बहुत अच्छी तरीके से grow कर सकता है और वो अपने developmental agenda जो उसने बनाए हैं जो उसने अपने विकास के goal ताय कर रखे हैं वो उसको निश्यत ही meet कर पाएगा तो ऐसे आपने positive note पे इसको end किया अगला question देखते हैं देखिए अगला question है भारती governance system के बारे में और यहाँ पर बता रहा है role of non-state actors non-state actors में क्या है दे वहीं पर आपकी civil societies हैं उसके अलावा आपके और भी ऐसी societies हैं जो सरकार पर किसी तरीके प्रेशर बनाती हैं वहीं पर इसके कुछ negative factors भी हैं जैसे कि extremist group हैं जो भारत की internal security को खत्रा बनते हैं दूसरी बात आपके हो गए terrorist organization हैं तीसरी बात नकसलवादी हैं तो यह जो आप के हैं यह दोनों ही आपके non-state actors हैं question कह रहा है कि अगर भारतिये governance system के अपन बात करते हैं तो ऐसे गैर राजकिये करताओं की भूमिका बहुत कम है बहुत limited है बहुत सीमित है इस पे आपको critically examine करना है मतलब दोनों ही बारे में बोलना है अगर आप यहाँ पर पकड़ेंगे तो आप बोलेंगे नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है भाई NGO अच्छा काम कर रहे हैं civil society अच्छा काम कर रहे हैं यहाँ पर example भी देते हैं यह साथ में नर्बदा बचाव आंदोलन में इन में से NGO ने अच्छा काम किया बहुत लेकिन वहीं पर आप negative हिस्से को भी साथ मिले कि ऐसा नहीं है कुछ non-state actors हैं जो फिर खराब कर रहे हैं हमारी internal security का महौल तो आप दोनों चीज़ा साथ मिले critically examine करना है आपको इसका मतलब बहुत गहराई तक जाना है हर एक पार्ट को पकड़ना है की facts को समझना है और proper evaluation करना है अच्छे बुरे दोनों ही पहलुओं को आप आपको देखना है और एक balanced note पे इसको खतम करना है question को मैं तोड़ता हूँ तो ये मेरा आता है दो भाग सबसे पहले तो question का background है non-state actors का role वो कह रहा है कि marginal है मतलब बहुत सीमित है कहां पे भारत के governance system में आपको इसी बात को बताना है कि है या नहीं है और balanced judgment दीजिए तो वो प्रकट करते हैं वो आप बताएंगे उसके अलावा आप ये बताएंगे क्या concerns हैं आज with respect to non-state actors इस concern में आप बताएंगे क्या problems हैं कि भई non-state actors जो अच्छा काम कर रहे हैं वो क्यों नहीं बढ़ पारे तो यहां पे आप बता सकते हैं सरकार के नियम जो FCR Act आया उसके तहत बहुत सारे NGO जैसे की green piece थे उन सब पे लगाम लगा दी गई तो इस तरीके से आपको ये वाला question deal करना है finally आप क्या करेंगे आप conclusion में अपना एक stand पकड़ेंगे और उसको मजबूती देंगे तो देखिए मैंने शुरुआत कैसे किये मैंने non-state actors बताया होता क्या है क् कुछ ऐसे लोग हैं कुछ ऐसी entities हैं जिनके पास काफी जादा power है कि वो influence कर पाएं सरकार को या किसी भी policy making को बिना खुद हिस्सा होते हुए सरकार का देखिए non-state मतलब वो state के कहीं भी involvement में नहीं है बाहर ही लोग हैं कोई बाहर के लोग हैं वो लोग सरकार को या उनकी policy making को influence करती है इतना वो जो है शमता अपने अंदर रखते हैं ये कौन-कौन हो सकते हैं ये civil society हो सकते हैं ये NGOs हो सकते हैं फिर देखिए मैंने body में examples के साथ इस question को deal किया है भाई मैंने बताया positive contribution क्या करते हैं ये चीज को वहां कि आपके सरकार को responsible, transparent, responsible and accountable बनाते हैं फिर मैंने examples लिए सबसे पहले independent think tank का जैसे कि observer research foundation ये एक संस्था है कि independent think tank है और ये हमारे यहाँ पे भारत में राय सीना हिल का एक dialogue होता है हर साल उसका आयोजन करता है उसमें क्या होता है geopolitics, geoeconomics इन दोनों पे चर्चा होती है बहुत सारे nations भाग लेते हैं तो आप ये देखिए कि ए तरीके से आगे बढ़ा रहा है global sphere में पूरे फिर उसके बाद NGO कई children के लिए भी काम करते हैं जैसे कि बचपन बचाओं आंदोलन जैसे कि child rights and you ये लोग सरकार को force करते हैं ये उनको push करते हैं कि आप ऐसी policies का निर्माण करें जो बच्चों के hit में हो उसके बाद कुछ civil societies भ management में जो की था लोकपाल एंड लोकायुकता एक्ट उसमें civil society का एहम योगदान था फिर मैं बात करूँ अगर business और pressure group की तो ये है FIC की CFI ये क्या करते हैं ये सरकार को force करते हैं कि वो business friendly initiatives को introduce करें वो capital friendly reforms लाएं जिससे कि देश में investment बढ़े देश में industries बढ़े देश का वि इनका भी अच्छा योगदान है labor organization की बात करें तो ये fight करते है labor reforms के लिए कि सरकार labor के लिए अच्छे अच्छे reforms लाए labor laws को थोड़ा relax करें तो ये आपने कर ली भाई सारी अच्छी बाते हैं अब देखते हैं खराब बातें क्या हैं सबसे पहले तो कुछ issues हैं ये लोग क थोड़ी reluctant है वो वो चाह नहीं कि बाहर से कोई भी आए और participate करें decision making process में जो bureaucrates है वो हमारे traditional bureaucratic system ही follow कर रहे हैं जो हमको British की देन है तो उसमें reluctance बहुत है उसमें आज लोग ये बात नहीं मान पा रहे हैं कि participation जितना जादा होगा उतनी ही बहतर policies बनेंगी तो ये भी एक प इसने बहुत सारे जो non-state actors हैं उन पर क्या किया एक बहुत strict regulation लगाया financing बहुत मुश्किल हो गई इसके तहत कुछ NGO को तो ban तक कर दिया गया था क्यों क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था कि वो भारत की security में हानिकारक हो सकते हैं जैसे कि green peace तो ये जो norms थे इस वजह से भी इनक तो independently function करने में परिशानी face करनी पड़ी आज हमारी सरकार जो है वो top down approach follow करती है जो की गलत है होना चाहिए bottom up approach आप नीचे से शुरू करिए कोई reform तो धीरे धीरे करके ये उपर तक आएगा आप उपर से reform शुरू करते हैं नीचे जाते जाते ये गायब हो जाता है नीचे तक पहुँच ही नहीं पाता तो अगर ये आप इसको change करके आप bottom up approach शुरू करेंगे तो आपके participation भी बढ़ेगा क्योंकि चीज शुरू हुई है ground root से grassroot level से तो वहाँ पर participation बढ़ेगा अब भई कुछ चिंताएं भी हैं एक intelligence bureau के report आई थी 2014 में जिसने ये बताया था कि ये जोरदार किया गया जिससे उसके जो है नजर से कोई भी बचना पाए उसी report ने ये भी बोला कि ये जो non-state actors हैं ये बहुत सारे developmental projects को रोक रहे हैं इसकी वज़े से हमारी जो economy है उसको damage हो रहा है वो भी करीब 3% of GDP तो ज़रूरी है इनको रोकना इन पे strict regulation लगाना और कभी क बार आप जानते हैं कि ये जो non-state actors होते हैं ये गलत activities में भी फसते हैं जैसे कि bomb blast, act of violence, नकली currency चापना, terrorism financing जो हमारे भारत की stability को खराब करता है तो आपने plus बात किया, आपने minus बात किया, आपने बता क्या issues हैं इस plus वालों की अच्छी functioning के लिए अब हम ये बात करते हैं कि कुछ strong stringent policies के चलते हैं ये लोग अच्छा काम अगर करना चाह रहे हैं तो उनकी autonomic कमजोर पड़ गई है, लेकिन ये autonomic को अगर आप कमजोर नहीं करेंगे तो आपके जो non-state actors हैं, जो extremist हैं, terrorist groups हैं तो वो आपका गलत फायदा उठा पाएंगे, तो इसलिए सरकार की policy ठीक है, हाला कि थोड़ा सा जो positive वाले लोग हैं, उनको और बढ़ाना जरूरी है, अगला question देखते हैं, देखी ये वाला जो question है, ये कह रहा है कि कोई भी government system की effectiveness जो है, अलग-अलग level पर आप देखें, तो वो लोगों के participation से बढ़ती है, मतलब अगर आप देखें, people का participation और effectiveness क किसी भी government system की, तो ये आपस में interdependent है, अगर सरकार effective काम करेगी, तो उसमें participation का एहम भूमिका होगी, अगर effective सरकार है, तो वो participation को बढ़ावा देगी, मतलब ये एक cycle है, ये आपस में related है, इस जो relationship है, इसको आपको भारत के context में discuss करना है, discuss में आपको विस्तार में बताना ह question को तोड़ते हैं, देखी, question ये ही कह रहा है कि अगर आप effectiveness और सरकार देखें, पहला point, और साथ में आप people participation देखें, दूसरा point, तो ये interdependent है, मैंने आपको बताया कि जादा लोग participate करेंगे, तो सरकार effective बनेगी, और अगर effective सरकार बन गई तो वो आगे force करेगी, जादा ल governance उभर के आती है, body में आप बताएंगे, कि भई active participation लोगों का कैसे बढ़ाया जाए, लोग कैसे center of development होएंगे, और साथ में UN की guidelines के बारे में आप चर्चा करेंगे, जहाँ पर UN ने बताया है, कि लोगों का अच्छा participation होगा, तो effective governance होगी, और effective governance है, तो फिर ये है, तो पहल point जो है, मैंने यहाँ पर deal कर दिया, कि कैसे effective governance में लोगों का participation जो है, वो एहम भूमिका निभाता है, वो center stage grind करता है, और यहाँ पर मैंने यह बता दिया, कि UN ने कहा है, कि कैसे लोगों के participation से effective governance खड़ी होती है, तो यह आपने deal किया, अब आते हैं इसके answer पे, देखिए, मैंने good governance की बात की है, इसका aim क्या होता है, एक efficient, एक effective administration खड़ा करना, एक ऐसा democratic framework बनाना, जहाँ पे लोग participate करें, वहाँ पे transparency हो, openness हो, accountability हो, जवाब देही हो, जो कानून है, उसी की बात मानी जाए, participation of citizens जाद से जादा हो, ऐसा जो idea है, वो जो आपके administration है, उसका scope खीच के, formal governance से बाहर ले आता है, और वो कहता है कि ऐसा आपका state ऐसी governance तब बनेगी, जब जनता और आपकी सरकार जो है, वो साथ में जुड़ेगी, अगर आपने इन दोनों को साथ में जोड़ दिया, collaboration करवा दिया, तो फिर आप एक good governance की तरफ आगे बढ़ पाएंगे, तो आपको collaborate कैसे करवाना है, इसमें आपकी मदद कर सकते हैं, voluntary organization, private sectors, government के structures, citizens, इन सबका आप nexus बना सकते हैं, और ये जो आपका connect बना है, इस connect के जरीए आप आज जादा participative governance की तरफ बढ़ सकते हैं, आज के एरा में हमको focus करना चाहिए, collective problem solving पे, एक साथ मिलके solve करे problem, ना की individual problem solving पे, एक साथ मिलेंगे, आसानी से problem solve होगी, ज्यादा problem solve होगी, और आप और बहतर और efficient काम कर पाएंगे, अब body में चलते हैं, देखिए, पहला part अपने लिए, लोगों को कैसे सरकार को अपना center बनाना चाहिए, सबसे पहले good governance जो है, वो लोगों को अपना center of development planning मनाती है, मतलब जो पूरा मेरा development plan होगा, वो इस आदमी को आगे बढ़ाने के चारो तरफ घूमेगा, कैसे इसको आगे बढ़ाएं, इसको पैसा दूँ, इसको education दूँ, इसको skill दूँ, इसको employment opportunities दूँ, इससे ये आगे बढ़े और देश को आगे बढ़ाए, उसके अलावा, इ इससे जो सरकार है, वो भी जादा responsive होगी, जवाबदे बनेगी, accountable बनेगी, एक common man के लिए, अब मैं UN guidelines का सहारा लेता हूँ, UN की guidelines थी on citizens engagement for development, management and public grievance, जिसको आप अपनी copy में note down कर सकते हैं और कहीं भी use कर सकते हैं, ये guidelines कह रही है कि अगर आपको कहीं भी ये बात measure करनी है कि कितना लोगों का participation है, तो कुछ बातों से आप measure कर सकते हैं, सबसे पहला, वो कितना citizens को involve करते हैं अपने policy making में, अपने program development में, दूसरी बात, कितना two way communication होता है, मतलब कितना सरकार से citizen बात कर सकता है, और सरकार कितना citizen से राह ले सकती है, कई मुद्दों पे, तो ये important है, उस सरकार को और सरकार उसका समाधान दे सके, decision making में ये help करेगा, चौती बात collective problem solving पे कितना focus है, अगर ये चार मुद्दे अच्छे से बराबर आपने tackle की है, तो भई आपके सरकार में लोगों का अच्छा बहुत अच्छा participation है, ये UN की guidelines कहती हैं, तो हम इसको बहुत जगे पे use कर सकते हैं, इसको आप note down कर लें, फिर आती है बात अगले भाग की question कि भारत के context में क्या है, देखिए, हमने आजादी से लेकर अभी तक बहुत सारे efforts किये कि हमारे सरकार की performance अच्छी हो, improve हो, constitution में कुछ-कुछ बाते लिखी हुई हैं, जैसे कि fundamental right का chapter है, आपके directive principle of state policies का chapter है, तो ये दोनों क्या कहते हैं, ये दोनों ये बोलते हैं कि भाई, सरकार की कुछ responsibilities हैं अपने citizens के प्रती, उनको ऐसे laws, ऐसे rules, ऐसे नियम कायदे कानून बनाने हैं, जिससे उनका citizen protect हो सके, उनका citizen आगे बढ़ सके, तो ये constitutional mandate अपने आप ही कह रहा है कि जो citizen है और जो सरक है, इनको आपस में collaborate करना जरूरी है, वहीं पर आपका समविधान fundamental duties को भी mention करता है, वो कहती है कि इस citizen को अपने देश के लिए कुछ करना जरूरी है, इसको governance इंप्रूव करने के लिए करना जरूरी है, तो मतलब आपका समविधान ही कह रहा है कि आपको collaborative सरकार की तरफ ब mechanism बनाना, अगर आपको कोई भी तकलीफ है, सरकार से, किसी organ से, तो आप यहाँ पर जा सकते हैं, अपनी तकलीफ को register कराईए, जल्दी से जल्दी यह आपकी तकलीफ का समाधान करेंगे, उसके अलावा information technology का ज्यादा use हो गया है, RTI आया है, right to information act के जरीए आप कोई भी बा पड़ती हो, जहाँ पर यह चीजे prohibited हो, बाकी आप सभी बातों को पता लगा सकते हैं, decentralization measures भी सरकार दोरा चलाए गए, पंचायत का establishment, municipality का establishment, इससे क्या हुआ है, power नीचे तक गई है, नीचे तक power जाएगी, तभी locals का participation बढ़ेगा, सरकार काम तो कर रही है, लेकिन थोड़ आई अगला question देखते हैं, देखिए ये वाला question जो है, ये transparency international, ये एक संस्ता है, और ये एक integrity index launch करता है, उसके बारे में है, यहाँ पर इंडिया उस समय बहुत पीछे खड़ा था, तो ये कह रहा है कि आप बताईए, इंडिया जो पीछे है, तो क्या problems है, legal problems क्या है, political problems क्य है, economic problems क्या है, social problems क्या है, और cultural problems क्या है, जिससे हमारा जो morality है, हमारी सारवजिनिक नयतिकता जो है, वो कमजोर पड़ रही है, इस पे आपको बात करनी है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच आपके सीधे-सीधे angles बनेंगे question में, उन सब में थोड़ा-थोड़ा content लि और ऐसे आप address करिए, ये तो बिल्कुल question नहीं आपको answer का structure बता दिया है, discuss करना exhaustive रही है, सटीक बात करिए, मैं question को तोड़ता हूँ, तो देखिए, इसमें transparency international संस्था की बात किये है, और इसके index की बात किये, index में भारत ने अच्छा perform नहीं किया है, क्या-क्या factors हैं, ये कुछ angle बताएगा हैं, जिन पर आपको बात करनी है, approach आपकी रहेगी, सबसे पहले संस्था के बारे में बताएए, फिर इस index के बारे में बताएए, फिर भारत की उसमें क्या rank है, लेकिन मैंने rank यहां पे mention नहीं की, क्योंकि वो उस समय की rank थी, आपको 2019 की rank देखनी है, और यहां पे आप reasons लिखें, legal क्या है, political क्या है, economic क्या है, social क्या है, एक और angle है, cultural वो भी क्या है, फिर way forward बताएए, तो देखिए मैंने शुरू कैसे किया है, यह जो एक संस्था है, यह बरलिन में based संस्था है, और यह corruption के खिलाफ watchdog की तरह काम करता है, यह देखता है, कौन corrupt ह है, कौन नहीं है, annually एक index छापता है, corruption perception index, या फिर integrity index भी यहां पे जो बात हुई है, इसमें आप इंडिया की rank अभी देखें और यहां पे भरें, यह आपका assignment है, उसके बाद आपको करना क्या है, factors पर बात करनी है, जिसकी वज़े से गिर रहा है हमारा जो public morality है, जो हमारा स आप देखें, तो आपका case इतना लंबा चलता है, एक case का परिणाम आने में 5-6-7 साल लग जाते हैं, तो यह जो delayed justice है, यह क्या करता है, corrupt elements के लिए बढ़ावा देता है, जो भी लोग हैं, जो कोई crime करते हैं, उनको लगता है, अब कोई बात नहीं है, अगर case चला भी गया court में, तो इसको लगेंगे 5-6 साल, कोई बात नहीं crime कर दो, तो उनको बढ़ावा देता है, अगर तुरंट के तुरंट फैसले हो, तो लोग कम ऐसे corruption में involved हो, उसके बाद आपका जो act है, prevention of corruption act, उसमें भी loop holes हैं, तो इन loop holes के चलते भी परिशानिया है, rate tapism बहुत है, जितना आप देखें, तो आपकी file को लटका के रखा जाता है, अगर वो चीज दो दिन में हो सकती है, तो उसको 8 दिन लिये जाते हैं, तो ये क्यों, क्योंकि corruption, वो चाहते हैं, आप उनको पैसा खिलाएं, और पैसा खिलाने के बाद वो आपका काम थोड़ा जल्दी कर दे, अगर इसके तहट, bureaucracy पे बहुत जबरदस प्रेशर लगाता है, तो ये जो प्रेशर पड़ता है, इसके तहट, bureaucracy भी थोड़ा डर जाती है, और वो decisions लेने में पीछे हटती है, कि हम decision लेले, कल को कोई गलट decision पढ़ गया, तो हमें इसी act के तहट अंदर कर दिया जाएगा, भले ही जलते हैं, political factors में, political will की कमी है, वो तो आपको पता है, हर जगे का एक common point है, political will की कमी, उसके अलावा, political parties जो है, वो आज भी RTI के दाएरे में नहीं आना चाह रही, जबकि CIC ने order किया था कि आपको आना पड़ेगा, लेकिन वो नहीं आ रहे, क्यों, क्योंकि उनको डर है, हम हुँ बना लेती है, और उसी के तहट, इसी वाले capitalist को promote किया जाता है, अब जो इसको promote करेगा, तो ये आपके corrupt aspirations को बढ़ावा दे रहा है, आप favorism कर रहे हैं, इससे बड़ी आप open market करिए, सब को पूरा मौका दें, लेकिन या मौका नहीं मिलता है, election funding बहुत opaque है, इसमें प political influence बहुत है, आज हमारे पास anti-corruption watchdogs है, हमारे पास संस्था है, जो corruption को रोकें, CVI है, CID है, CVC है, लेकिन politics इसमें इतना influence, इतना interfere करती है, कि ये लोग भी अच्छे से काम नहीं कर पाते, transfers होते हैं, अगर आपने कोई अच्छा काम किया, आप honest officer हैं, आप system के खिलाफ जाना economic factors की बात करें, parallel economy चल रही है, जिसकी वैसे inflation बढ़ा हुआ है, black money है, tax evasion हो रहा है, globalization जो है, उसने inequality को और जादा बढ़ावा दिया है, higher standard of living चाहिए हार आदने को, चाहें जैसा हो, चाहें सही तरीके से हो, चाहें गलत तरीके से हो, उसके बाद tax का बहुत evasion हो रहा है, scams साब के इतने जादा है, 2G scam, Colgate, Augusta, Westland, सब में कहीं न कहीं जो involved है चीज, वो है corruption, corruption आपका जब तक रहेगा देश में, तब तक आपका सारवजनिक नेतिकता आप में कहां से आएगी, आप उस वाले index में कहां से आगे बढ़ेंगे, फिर बात करते हैं, social cultural factors की, तो ये जो factors हैं, अब मान लीजिए, बहुत सारे caste-based cultures जो हमारे अभी भी भारत में कहीं न कहीं बसे हुएं, उससे लोगों को equal growth opportunity नहीं मिलती, आदमी पढ़ा लिखा है, लेकिन किसी ऐसे वर्ग से belong करता है, जिसके लिए बाकी सारे वर्गों में मान सिकता अच्छी नहीं है, तो उसक जॉब नहीं दी जाती, jobless growth हो रही है देश में, जिसकी वज़े से inflation तो बढ़ रहा है, लेकिन आदमी का earning potential नहीं बढ़ रहा है, आपका earning potential नहीं बढ़ रहा है, तो धीरे से आदमी क्या है, corrupt practices की तरफ देखता है, donation देके colleges में भरती होता है, या फिर bribes देके अपने काम क उसको पता है, आम आदनी तो देश में पिस रहा है, तो bribe दो के तभी काम चलेगा, इस तरीके की culture को हटाना जरूरी है, materialism है, लोग देख रहे हैं कि सामने वाले के पास गाड़ी है, मेरे पास भी गाड़ी होनी चाहिए, मेरे पास लेकिन गाड़ी कैसे हो, जब मैं corruption तो इससे भी corruption बढ़ रहा है, देश में dowry जैसे practices हैं, अभी भी लोगों को बहुत रईश शादियां करनी है, तो इन वजह से भी आपके देश में पैसे की demand बढ़ रही है, need of money बढ़ेगी, तो कैसे आएगी, वो corrupt practices से आएगी, क्योंकि सरकार या फिर अगर private company वो तो आप आपको limited पैसा देगी, आप corruption करोगे, under the table पैसा लोगे, तभी बढ़ेगा, और इन सब factors के चलते देश की जो morality है वो पीछे हो रही है, जहां पे हमें आगे होना चाहिए ता वहां पे हम पीछे हैं, जहां हमें पीछे होना चाहिए ता वहां हम आगे हैं, तो ये ठीक नहीं उजवल भविश्य दिख रहा है, लेकिन इस पर अच्छे से काम होना जरूरी है, तो दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं तक रखूँगा, इसके अगले वीडियो में इसके बाद के questions को discuss करूँगा, उमीद करता हूँ मैं आप लोगों को मेरे वीडियो से मदद मिली होगी आप लोग notes बना रहे होंगे, आप लोग practice कर रहे होंगे, please practice करिए उसको मच छोड़िये, और आप मेरे साथ इतनी देर बने रहें, आपने इस वीडियो से knowledge ली, इससे help ली, इसके लिए मैं आपका शुक्र गुजार हूँ, धन्यवाद